जय हिंद दोस्तों, Divya Hindi Academy में आपका स्वागत है। आज हम लोग कंप्लीट करेंगे 2021-22 के प्रमुख निधन जो हैं, जो मेन इम्पोर्टेंट लोग हैं उनका निधन जो हो गया है उसके बारे में देखेंगे। अभी ग्रुप डी का एग्ज़ाम चल रहा है, उसके लिए इम्पोर्टेंट है। पीईटी का एग्ज़ाम होने वाला है, उसके लिए इम्पोर्टेंट है, या अन्य कोई भी परीक्षा आने वाला हो दोस्तों आप लोगों का, तो सभी के लिए फ़ायदे होगा। तो आगे बढ़िए, पहला क्वेश्चन पे हम चलते हैं। के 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 का मूल नाम है कृष्ण नायर कनात, कृष्ण कुमार कनात प्रसिद्ध गायक हैं। के के मूल नाम कृष्ण कुमार कनात प्रसिद्ध गायक हैं। अगला चलेंगे तो इनका निधन हो गया है। लता मंगेशकर, लता मंगेशकर भारत की पार्श्व गायिका के रूप में जानी जाती हैं। इनको स्वर कोकिला के रूप में भी जाना जाता है। और जन्म 28 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस इंदौर में। भारत कोकिला कहा जाएगा दोस्तों सरोजनी नायडू को, भारत कोकिला सरोजनी नायडू को कहा जाता है। लेकिन वो आपसे स्वर कोकिला पूछ ले तो स्वर कोकिला लता मंगेशकर को कहा जाता है। इनकी मृत्यु अट्ठाईस छः फरवरी 2022 को हो गया है। 28 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस इंदौर में जन्म ली है। इंदौर आपका मध्य प्रदेश में पड़ता है। पुरस्कार उन्नीस सौ नवासी में इनको मिला है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से नवाजी गई थी। उन्नीस सौ उनहत्तर में पद्म भूषण से नवाजी गए दोस्त। उन्नीस सौ निन्यानवे में पद्म विभूषण से, उन्नीस सौ निन्यानवे में पद्म विभूषण से, 2001 में भारत रत्न प्राप्त हुआ, इनको भारत रत्न दिया गया। तो ये जो आप, ये जो लता मंगेशकर का निधन हो गया है, ये आईएमपी है दोस्तों, इम्पोर्टेंट है, सभी पॉइंट याद रखिएगा। अगला point, Shane Warne. Shane Warne cricketer Australia के लेग स्पिनर, टेस्ट क्रिकेट में द्वितीय सर्वाधिक विकेट, मतलब दूसरे नंबर पे विकेट लाने वाले, टेस्ट क्रिकेट में द्वितीय सर्वाधिक विकेट लेने वाले, साठ सौ आठ विकेट इन्होंने लिया टेस्ट क्रिकेट में, ये भी इम्पोर्टेंट है। इनकी कप्तानी में राजस्थान रॉयल्स पहली आईपीएल ट्रॉफी जीती, यानी जो भारत में आईपीएल होता है इंडियन प्रीमियर लीग, तो उसमें राजस्थान रॉयल्स में ये कप्तानी करके और ये आईपीएल जितवाए थे, आईपीएल ट्रॉफी जितवाए थे। आगे चलेंगे, पंडित बिरजू महाराज इम्पोर्टेंट है दोस्तों, हमारे जो कथक से संबंधित है, पंडित बिरजू महाराज का भी निधन हुआ है। कथक नृत्य से संबंधित, ये लखनऊ घराने से हैं। आपको इम्पोर्टेंट में आ, आपके क्वेश्चन को पूछता है, ऐसे पूछेगा कि पंडित जो बिरजू महाराज है किस घराने से रिलेटेड है, यूपी जीके में पूछता है, यूपी जीके में। तो कथक नृत्य से संबंधित लखनऊ घराने से ये हैं पंडित बिरजू महाराज, लखनऊ घराने से हैं। मूल नाम है पंडित बृजमोहन मिश्रा, मूल नाम है पंडित बृजमोहन मिश्रा। पद्म विभूषण मिला है उन्नीस सौ छियालीस, उन्नीस सौ छियासी में पद्म विभूषण प्राप्त हुआ है उन्नीस सौ छियासी में। आगे चलेंगे पुनीत राजकुमार। पुनीत राजकुमार कन्नड़ फिल्म अभिनेता। पुनीत राजकुमार कन्नड़ फिल्म अभिनेता मरणोपरांत वसरावश्री पुरस्कार 2021 से सम्मानित। पुनीत राजकुमार कन्नड़ फिल्म अभिनेता मरणोपरांत वसावश्री पुरस्कार 2021 से सम्मानित है। कर्नाटक रत्न से सम्मानित है, कर्नाटक रत्न से भी सम्मानित है। आगे चलेंगे बिपिन रावत, इंपॉर्टेंट है आपके लिए बिपिन रावत। तो आगे देखिए भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस। देखिए जो थल सेना, वायु सेना और थल सेना, वायु सेना और नेवी जो है यानी जल सेना, इनके तो अध्यक्ष होते ही हैं, प्रमुख होते ही हैं। तो मोदी सरकार ने क्या किया, मोदी सरकार एक तीनों सेना को कवर करने के लिए, तीनों सेना में मनमानी ना हो पाए, थल सेना अलग काम करे, जल सेना अलग काम करे, वायु सेना अलग करे, तो उसके ऊपर जो होते हैं दोस्तों, उसके ऊपर जो होते हैं राष्ट्रपति सर्वोच्च सर्वोच्च सेनाओं के कमांडर हैं। तीनों सेनाओं के सर्वोच्च कमांडर राष्ट्रपति हैं। लेकिन तो राष्ट्रपति के नीचे तीनों सेनाओं को कवर करने वाला किसी व्यक्ति को चाहिए कि तीनों सेनाओं को समकक्ष रखा जाए। तो एक CDS, chief defence of staff, chief of defence staff शुरू किया गया सीडीएस। पहले सीडीएस जो बनने वाले हैं, पहले सीडीएस बिपिन रावत बने हैं और दूसरे मनोज मुकुंद नरवाने इस समय बने हैं दोस्तों। मनोज मुकुंद नरवाने इनके मृत्यु के बाद उनको बनाया गया। तो भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ 8 दिसंबर 2021 को तमिलनाडु के कुन्नूर के पास helicopter M I seventy V five दुर्घटना से निधन। तो आप हेलीकॉप्टर का नाम भी याद रखिएगा, डेट भी याद रखिएगा कि 8 दिसंबर 2021, 8 दिसंबर 2021 तमिलनाडु के कुन्नूर में, तमिलनाडु के कुन्नूर के पास helicopter M I seventy V five दुर्घटना में निधन हुआ है। आगे चलेंगे, इस दुर्घटना में हेलीकॉप्टर पर सवाल सवार कुल 14 व्यक्तियों में से इनकी पत्नी मधुलिका रावत सहित 13 की तत्काल मृत्यु हो गई। बाद में इस दुर्घटना से घायल ग्रुप कैप्टन वरुण सिंह की का भी अस्पताल में मृत्यु हो गई।
तो आगे चलेंगे दोस्तों, यानी 14 लोग का मृत्यु हुआ था इस हेलीकॉप्टर दुर्घटना में। तो हेलीकॉप्टर का नाम याद रखिएगा M I seventy V five. एक क्वेश्चन बन सकता है कि हेलीकॉप्टर का नाम क्या था, तो वो नाम बताइए। जब बिपिन रावत का जब वो हेलीकॉप्टर क्रैश किया था 8 दिसंबर 2021 को तमिलनाडु के कुन्नूर के पास। तो आगे चलते हैं दोस्तों, नेक्स्ट पॉइंट, दुर्घटनाग्रस्त हेलीकॉप्टर के पायलट विंग दुर्घटनाग्रस्त हेलीकॉप्टर के pilot wing commander Prithvi Singh Chauhan थे। दुर्घटनाग्रस्त हेलीकॉप्टर के पायलट का नाम है जो विंग कमांडर पृथ्वी सिंह चौहान थे दोस्तों, विंग कमांडर पृथ्वी सिंह चौहान थे। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो हैं 31 दिसंबर 2016 से 31 दिसंबर 2019 तक। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कब से? 31 दिसंबर 2016 से 31 दिसंबर 2019 तक थे। आगे चलेंगे, मन्नू भंडारी। मन्नू भंडारी हिंदी लेखिका 2008 में व्यास सम्मान से पुरस्कार प्राप्त हुआ इनको। मन्नू भंडारी, इनकी कुछ प्रमुख उपन्यास है महाभोज, आपकी बंटी तथा यही सच है। ठीक है, मन्नू भंडारी हिंदी लेखिका में प्रख्यात है दोस्तों। मन्नू भंडारी हिंदी लेखिका 2008 में व्यास सम्मान से सम्मानित। इनकी कुछ प्रमुख उपन्यासें हैं जो महाभोज है, आपकी बंटी है तथा यही सच है। ये तीन है, याद रखिएगा, इनका भी निधन हुआ है। आगे चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। अब चलेंगे, देखिए शिंजो अबे जो चुनाव के समय में ये सभा करते ही इनको गोली मारा गया, तो इनके बारे में देख लेंगे। शिंजो अबे जो जापान के पूर्व पीएम थे, पूर्व पीएम थे, चुनाव आने वाला था और ये स्टेज पे दोस्तों, स्टेज नहीं लगा था, वैसे एक चौराहे की तरफ था, वहीं से भाषण दे रहे थे, सभी लोग इकट्ठा हुए थे और उसी में गोली मारा गया। जापान के पूर्व प्रधानमंत्री, इनका निधन हुआ है शिंजो अबे का। तो भारत द्वारा 2021 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है, तो ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है। निधन तो शिंजो अबे का जापान के पूर्व प्रधानमंत्री हैं, हुआ ही है। भारत द्वारा 2021 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। अगला पॉइंट है Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan. Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan UAE के राष्ट्रपति एवं अबू धाबी के शासक, यूएई के राष्ट्रपति एवं अबू धाबी के शासक थे। इनका भी मृत्यु हो गया है। यूएई का फुल फॉर्म संयुक्त अरब अमीरात। आगे चलेंगे, सिद्धू मूसेवाला।
सिद्धू मूसेवाला पंजाबी गायक था ये दोस्तों, सिद्धू मूसेवाला पंजाबी गायक थे, इनका भी मृत्यु हुआ है गोली मार करके। भजन सोपारी संतूर वादक है, इनका भी मृत्यु हुआ है। भजन सोपारी किस वादन से रिलेटेड है? तो संतूर वादक से रिलेटेड है दोस्तों। यूपी जी के या स्टैटिक जी के क्वेश्चन बनता है। आगे चलेंगे, पंडित शिव कुमार शर्मा जो हैं, पंडित शिव कुमार शर्मा संतूर संतूर वादक एवं संगीतकार हैं, संतूर वादक एवं संगीतकार हैं, तो इनका भी मृत्यु हुआ है। तो आगे चलेंगे दोस्तों, देखिए पंडित बिरजू महाराज कथक नृत्य से संबंधित है, लखनऊ घराने से थे। मूल नाम पंडित बृजमोहन मिश्रा था। पद्म विभूषण मिला था उन्नीस सौ छियासी में। तो वादन से रिलेटेड तीन लोगों का मृत्यु हुआ है दोस्तों इस साल। भजन सोपारी संतूर वादक पढ़ा जाता है, पूछता है क्वेश्चन। पंडित शिव कुमार शर्मा संतूर वादक एवं संगीतकार। तो चलिए इन लोगों का इसी साल मृत्यु हुआ है, ये थोड़ा दुखद बात है। आगे चलेंगे, डॉक्टर रमाकांत शुक्ल। डॉक्टर रमाकांत शुक्ल संस्कृत एवं हिंदी के महान विद्वान हैं। पद्मश्री एवं साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित हैं। पद्मश्री एवं साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित है। संस्कृत एवं हिंदी के महान विद्वान हैं डॉक्टर रमाकांत शुक्ला, इनका भी देहांत हो गया। लियोनिद क्रावचुक, लियोनिद क्रावचुक स्वतंत्र यूक्रेन के पहले राष्ट्रपति। लियोनिद क्रावचुक स्वतंत्र यूक्रेन के पहले राष्ट्रपति थे, इनका भी मृत्यु हुआ है। एंड्रयू साइमंड्स इंपॉर्टेंट है, ऑस्ट्रेलिया के पूर्व ऑलराउंडर क्रिकेटर, ऑस्ट्रेलिया के पूर्व ऑलराउंडर क्रिकेटर, इनका भी देहांत हुआ है। राहुल बजाज उद्योगपति हैं, राहुल बजाज उद्योगपति थे। राहुल बजाज उद्योगपति बजाज समूह के चेयरमैन थे। 2021 में पद्म विभूषण से सम्मानित किए गए थे राहुल बजाज, इनका भी मृत्यु हो गया है। कुमुद बेन जोशी, कुमुद बेन जोशी आंध्र प्रदेश की पूर्व राज्यपाल थी। कुमुद जे कुमुद बेन जोशी आंध्र प्रदेश की पूर्व राज्यपाल थी। आगे चलेंगे, बप्पी लहरी प्रसिद्ध संगीतकार, डिस्को किंग के रूप में प्रसिद्ध, इनको डिस्को किंग भी कहा जाता था, डिस्को किंग भी कहा जाता था। बप्पी लहरी को प्रसिद्ध संगीतकार, डिस्को किंग के रूप में प्रसिद्ध थे। मूल नाम था ओलेकस लहरी, ओलेकस लहरी। आगे चलेंगे, विनोद दुआ, विनोद दुआ पद्मश्री से सम्मानित हिंदी पत्रकार। विनोद दुआ पद्मश्री से सम्मानित हिंदी पत्रकार, इनका भी निधन हुआ। Luc Montagnier, Luc Montagnier HIV के सह खोजकर्ता नोबेल पुरस्कार विजेता हैं ये। ल्यूक मॉन्टेगियर एचआईवी के सह खोजकर्ता नोबेल पुरस्कार से सम्मानित हुए हैं, विजेता हैं, तो ये भी इम्पोर्टेंट है आपके लिए। हेमानंद बिस्वाल उड़ीसा के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री, इनका भी निधन हुआ। हेमानंद बिस्वाल उड़ीसा के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। प्रवीण कुमार सोबती, प्रवीण कुमार सोबती महाभारत में थीम का किरदार निभाए हैं। प्रवीण कुमार सोबती महाभारत में भीम का किरदार निभाए हैं, सॉरी महाभारत में भीम का किरदार निभाए हैं, तो इनका भी मृत्यु हो गया है दोस्तों। शकुंतला चौधरी स्वतंत्रता सेनानी तथा समाज सुधारक थी, एक प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी तथा समाज सुधारक थी। नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों, सिंधु ताई सपकाल समाज सेवी महाराष्ट्र की मदर टेरेसा। सिंधु ताई सपकाल समाज सेवी महाराष्ट्र की मदर टेरेसा इनको कहा जाता है। 2021 में पद्मश्री से सम्मानित हैं, इनका भी मृत्यु हुआ है। आगे चलेंगे। चरण सिंह, चरणजीत सिंह पूर्व भारतीय हॉकी खिलाड़ी, चरणजीत सिंह पूर्व भारतीय हॉकी खिलाड़ी, इनका भी मृत्यु हुआ है। अगला पॉइंट आपके सामने है। मिलीना साल्विनी, मिलीना साल्विनी कथकली नृत्य से संबंधित फ्रांसीसी भारतीय हैं। 2019 में पद्मश्री प्राप्त हुआ इनको। ईओ विल्सन जैव विविधता के जनक, ईओ विल्सन जैव विविधता के जनक हैं, इनका भी निधन हुआ है। शारदा मेनन, शारदा मेनन भारत की पहला महिला मनोचिकित्सक, शारदा मेनन भारत की पहली महिला मनोचिकित्सक। Eileen S England, Eileen S England की हैं। दुनिया के सबसे उम्रदराज क्रिकेटर 110 साल के हैं। इलिन एस इंग्लैंड के हैं। दुनिया के सबसे उम्रदराज क्रिकेटर 110 साल, यानी 110 साल हो गया था तब तक ये जिंदा थे। 110 साल तक का क्रिकेटर कोई जिंदा नहीं था। Next point, Danish Siddiqui, Danish Siddiqui photo journalist Pulitzer पुरस्कार 2018 से उनको प्राप्त हुआ। दानिश सिद्दीकी का भी निधन हो गया। फोटो जर्नलिस्ट यानी पुलित्जर पुरस्कार 2018 से सम्मानित है। Indu Jain Times of India अखबार के चेयरपर्सन थे। टाइम्स ऑफ इंडिया अखबार की चेयरपर्सन थे।
थी इंदु जैन, इनका भी निधन हो गया। Next point, Syed Ali Shah Geelani. Syed Ali Shah Geelani Jammu Kashmir के अलगाववादी नेता, मतलब जो अलगाव करना चाहते थे जम्मू कश्मीर का भारत से, वैसे नेता हैं सैयद अली शाह गिलानी, इनकी इनका भी मृत्यु हुआ है। तहकीक तहरीक ए हुर्रियत की स्थापना किए थे, तहरीक ए हुर्रियत की स्थापना किए थे। वीरभद्र सिंह हिमाचल प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री छह बार रह चुके हैं। वीरभद्र सिंह इम्पोर्टेंट है, वीरभद्र सिंह हिमाचल प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री यानी छह बार रह चुके हैं। वीरभद्र सिंह हिमाचल प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री छह बार, पांच बार लोकसभा हेतु निर्वाचित हुए हैं, पांच बार लोकसभा हेतु निर्वाचित हुए हैं। तो राजनीतिक जो इनका समय है बहुत लंबा था। कल्याण सिंह जो यूपी के सीएम थे, उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री दो बार बने हैं, उनका भी डेथ हो गया है। आगे चलते हैं। मिल्खा सिंह, मिल्खा सिंह, मिल्खा सिंह पद्मश्री से सम्मानित महान एथलेटिक्स से दौड़ दौड़ते थे मिल्खा सिंह, इनके ऊपर मूवी भी बना है। पद्मश्री से सम्मानित महान एथलीट थे। Doctor K K Agarwal, Indian Medical Association IMA के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष। Doctor K K Agarwal Indian Medical Association IMA के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष थे। नेक्स्ट पॉइंट आपके सामने होगा चंद्रा नायडू। चंद्रा नायडू जो हैं दोस्तों, चंद्रा नायडू प्रथम भारतीय महिला क्रिकेटर कंपेटिटर हैं। चंद्रा नायडू जो हैं प्रथम भारतीय महिला क्रिकेट कमेंटेटर हैं। अगला क्वेश्चन, पद्मा सचदेव, पद, पद्मा सचदेवा लेखक कवि कवयित्री, मतलब लेखक कवयित्री, डोगरी भाषा की पहली आधुनिक महिला कवयित्री। पद्मा सचदेव लेखक ऑब्लिक कवयित्री हैं, लेखक यानी कवि कवयित्री कह सकते हैं। डोगरी भाषा की पहली आधुनिक महिला कवयित्री, डोगरी भाषा की पहली महिला कवयित्री। आगे चलते हैं दोस्तों, Om Nambiar. Om Nambiar athletic coach PT Usha के पूर्व कोच हैं। एथलेटिक कोच पीटी उषा के पूर्व कोच हैं ओम नाम्बियार, इनका भी डेथ हो गया। यशपाल शर्मा क्रिकेटर उन्नीस सौ तिरासी विश्व कप में विजेता टीम में शामिल। तो यशपाल शर्मा जो थे, क्रिकेट जब हुआ था उन्नीस सौ तिरासी में विश्व कप हुआ था, विजेता टीम में शामिल थे यशपाल शर्मा भी। नेक्स्ट पॉइंट, अनिरुद्ध जगन्नाथ, अनिरुद्ध जगन्नाथ मॉरिशस के पूर्व राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री। अनिरुद्ध जगन्नाथ, अनिरुद्ध जगन्नाथ इंपॉर्टेंट है, मॉरिशस के पूर्व राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री। दो हज़ार, 2020 में पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किया गया है। अनिरुद्ध जगन्नाथ मॉरिशस के पूर्व राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री 2020 में पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किया गया है। तो इम्पोर्टेंट लगा लीजिएगा। आगे सुंदरलाल बहुगुणा, सुंदरलाल बहुगुणा प्रसिद्ध पर्यावरण कार्यकर्ता एवं चिपको आंदोलन के प्रणेता, वृक्ष मित्र नाम से प्रसिद्ध हैं ये, ठीक है ना, इम्पोर्टेंट है दोस्तों। सुंदरलाल बहुगुणा चिपको आंदोलन से क्या है, रिलेटेड है, पूछता है प्रसिद्ध पर्यावरण कार्यकर्ता एवं चिपको आंदोलन, आंदोलन के प्रणेता, इनको वृक्ष मित्र के नाम से जाना जाता था और ये उत्तराखंड से रिलेटेड है। चिपको आंदोलन उत्तराखंड में हुआ भी है, सुंदरलाल बहुगुणा उत्तराखंड के हैं भी। नेक्स्ट वन, जगन्नाथ पहाड़िया राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री, बिहार एवं हरियाणा के पूर्व गवर्नर। जगन्नाथ पहाड़िया राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री, बिहार एवं हरियाणा के पूर्व गवर्नर। अगला क्वेश्चन, डॉक्टर श्री कुमार बनर्जी परमाणु ऊर्जा आयोग के पूर्व अध्यक्ष, परमाणु ऊर्जा आयोग के पूर्व अध्यक्ष श्री कुमार बनर्जी। पद्मश्री एवं शांति स्वरूप भटनागर से पुरस्कार मिला इनको, पद्मश्री एवं शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार से सम्मानित। नेक्स्ट पॉइंट है वी कल्याणम। वी कल्याणम महा महात्मा गांधी के पूर्व निजी सचिव थे। वी कल्याणम महात्मा गांधी के पूर्व निजी सचिव। चंद्र तोमर शूटर, शूटर दादी के नाम से प्रसिद्ध। चंद्र तोमर शूटर दादी के नाम से प्रसिद्ध। एम नरसिंहम, एम नरसिंहम भारतीय रिजर्व बैंक के पूर्व गवर्नर 1977 में बैंकिंग रिफॉर्म के जनक। बैंकिंग जो रिफॉर्म लाया गया दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक के पूर्व गवर्नर 1977 के सहयोग से एम नरसिम्हा द्वारा लाया गया। एम नरसिम्हा कहते हैं दोस्तों, लाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानस बिहारी शर्मा, मानस बिहारी वर्मा है दोस्त, सॉरी, मानस बिहारी वर्मा प्रसिद्ध एरोनॉटिकल वैज्ञानिक। मानस बिहारी वर्मा प्रसिद्ध एरोनॉटिकल वैज्ञानिक। तेजस लड़ाकू विमान बनाने की भूमिका इन्हीं का है।
और हमारा जो ऑफलाइन कोचिंग है तेजस क्लासेस के नाम पे रखे भी हैं दोस्तों। तो मानस बिहारी प्रसिद्ध एरोनॉटिकल वैज्ञानिक हैं, तेजस लड़ाकू विमान बनाने में भूमिका इनका रहा है। फातिमा और जकारिया, फातिमा और जकारिया प्रसिद्ध पत्रकार एवं लेखक हैं। फातिमा आर जकारिया प्रसिद्ध पत्रकार एवं लेखक हैं। रोहित सरदाना, रोहित सरदाना वरिष्ठ पत्रकार, एंकर एवं संपादक। रोहित सरदाना वरिष्ठ पत्रकार, एंकर एवं संपादक थे, इनका भी मृत्यु हुआ। अब आगे लास्ट पॉइंट है, बूटा सिंह पूर्व केंद्रीय मंत्री एवं बिहार के पूर्व राज्यपाल। बूटा सिंह पूर्व केंद्रीय मंत्री, गृह मंत्री एवं बिहार के पूर्व राज्यपाल 2004 से 6, आठ बार सांसद रह चुके हैं। तो चलिए दोस्तों, हमारा ये वर्ष 2021-22 के जो प्रमुख निधन था हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करिए दोस्तों, बेल आइकन दबाइए, बेल आइकन दबाइए, शेयर करिए, ताकि कोई भी नोटिफिकेशन अगर पड़ेगा दोस्तों, यानी आप हम वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड करेंगे तो जो वीडियो अपलोड करेंगे वो सबसे पहले आप तक नोटिफिकेशन जाएगा दोस्तों, सबसे पहले आप तक जाएगा। और भारतीय इतिहास एक करंट अफेयर हिंदी का प्लेलिस्ट आपको वहाँ पे मिल जाएगा, चैनल में प्लेलिस्ट खोजिएगा, भारतीय इतिहास भी चल रहा है दोस्तों, देख लीजिएगा। यहीं पे अपने वाणी को विराम देते हैं। जय हिंद।